नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों मैं आपके साथ जायसवाल सर, सभी प्यारे मित्रों का, सभी भावी अध्यापक अध्यापिकाओं का वेलकम, अभिनंदन है दोस्तों। टीचर्स फैमिली, शिक्षकों के परिवार, पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करने वाले हैं बाल विकास एवं pedagogy के प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेंटी की बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरुआत कर, कर लेते हैं। पहली बात तो दोस्तों हम मॉक क्वेश्चन पहले देखेंगे। जो पिछली क्लास का आपका मॉक क्वेश्चन रहता है, आपको प्रत्येक पता है कि प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में तीस क्वेश्चन होते हैं और अंतिम प्रश्न जो होता है दोस्तों हमारा मॉक क्वेश्चन होता है। चलिए मॉक क्वेश्चन यह है आज का, ये पिछले प्रैक्टिस सेट का, कि हावर्ड गार्डनर द्वारा निम्न में से एक को छोड़कर बाकी सभी बुद्धि के प्रकार बताए गए थे। किसके द्वारा? हावर्ड गार्डनर के द्वारा। एक को छोड़कर बाकी सभी बुद्धि के प्रकार बताए गए हैं। तो वो एक को छोड़कर कौन सा वाला है? भाषा है, सृजनात्मकता है, अंतर्व्यक्तित्व कौशल है या अंतः व्यक्तित्व कौशल है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे जिनका सपना अध्यापक अध्यापिका बनना। आई होप जिनका, जिन्होंने इस मॉक क्वेश्चन का आंसर दिया, मेरे भाई बहन शिक्षक बंधु जायसवाल सर दिल का सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। तो राइट ऑप्शन दोस्तों होगा कि हावर्ड गार्डनर द्वारा एक को छोड़कर बाकी सभी बुद्ध के प्रकार बताए गए हैं। तो यहाँ पर क्या है, सृजनात्मकता हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न जो तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन रह, रहने वाले हैं आपके इस प्रैक्टिस सेट में, उसमें से पहला प्रश्न है व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि बताना। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, और इस सेशन में आप लोगों को बताना भी है दोस्तों, आप लोगों में से तीस में से कितना स्कोर है। तो व्यक्तित्व समायोजन की प्रत्यक्ष विधि बताना है। प्रतिगमन होगा, शोधन होगा, बाधा निराकरण होगा या प्रक्षेपण हो जाएगा। सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। तो व्यक्ति समायोजन की प्रत्यक्ष विधि कौन सी हो जाएगी? राइट ऑप्शन क्या होगा? देखिए दोस्तों, व्यक्तित्व समायोजन की जो प्रत्यक्ष विधि होती है वह होती है बाधा या निराकरण की बात करेंगे। प्रत्यक्ष विधियां या डायरेक्ट मेथड्स की बात करें, जो आपके डायरेक्ट, डायरेक्ट मेथड्स होते हैं, जब व्यक्ति चेतनावस्था में रहकर समायोजन को स्थापित करने के लिए प्रयत्न करता है तो वे प्रयत्न प्रत्यक्ष विधियों के अंतर्गत माने जाते हैं। और इन उपायों में या इन उपायों को लागू करने में वह अपना विवेक, तर्क शक्ति एवं बौद्धिक क्षमता आदि का सहारा लेता है। और इन विधियों का प्रयोग विशेष रूप से समायोजन की किसी विशेष समस्या के स्थायी समाधान के लिए किया जाता है। और इन उपायों के अंतर्गत निम्नलिखित विधियां आती हैं, सारी चीज़ें हैं। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, भगनासा का अर्थ है किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव किसे कहते हैं? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जायसवाल सभी, जायसवाल सर सभी आपका वेलकम, अभिनंदन करते हैं दोस्तों।
आपके अपने परिवार, टीचर्स, फैमिली, शिक्षकों के परिवार jaiswal coaching center पर। तो जो भगनाशा का अर्थ क्या है? भगनाशा का अर्थ है किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव। यह दोस्तों किसने कहा था, किसका स्टेटमेंट है? आपके गुड का है, गैरेट का है, गेट्स का है या मन का हो जाएगा। तो सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। I hope मैं हर एक कमेंट यहाँ पे रीड कर पा रहा हूँ, अपना फीडबैक देते रहें। तो ये किसका कथन हो जाएगा दोस्तों, किसने कहा था? तो राइट <coughs> राइट ऑप्शन हो जाएगा गुड। भग्नाशय का अर्थ किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव है। ये किसने कहा था? गुड कहा था, क्योंकि गुड मतलब होता है एक अच्छी बात, तो यह एक अच्छी बात कहा था। ठीक है, तो राइट ऑप्शन पहला हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर क्या दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन अभिप्रेरणा के आकर्षण सिद्धांत का प्रतिनिधित्व करता है। यहाँ पे आ मिसप्रिंट हो गया है, ठीक है, तो आकर्षण हो जाएगा। तो कौन अभिप्रेरणा के आकर्षण सिद्धांत का प्रतिनिधित्व करता है? अंतर्नोद सिद्धांत, उद्योपन सिद्धांत, प्रत्याशा प्रत्याशा सिद्धांत या आवश्यकता सोपान सिद्धांत हो जाएगा। तो अभिप्रेरणा के आकर्षण सिद्धांत का प्रतिनिधित्व दोस्तों कौन करता है? सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। तो वह दोस्तों हमारा होता है प्रत्याशा सिद्धांत। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। जी हाँ, हर एक क्वेश्चन दोस्तों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। हर एक क्वेश्चन, हर एक कंसेप्ट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। दोस्तों क्रियात्मक अनुसंधान का महत्व नहीं है, नेगेटिव और नकारात्मक प्रश्न जो आपका क्रियात्मक अनुसंधान होता है उसमें महत्व नहीं है। विद्यालय तथा कक्षा शिक्षण की कार्यप्रणाली में सुधार लाना, एक समय में एक ही परिकल्पना की सत्यापन, समस्या के समाधान का रूप आदर्श होता है, यह शिक्षक को कार्यकुशलता का अवसर मिलता है। तो देखिए क्रियात्मक अनुसंधान महत्व नहीं होता, किसका नहीं होता है? समस्या के समाधान रूप आदर्श होता है, इसका नहीं हो जाएगा। बाकी क्रियात्मक अनुसंधान का जो महत्व होता है वह विद्यालय तथा कक्षा शिक्षण की कार्य प्रणाली में सुधार लाना होता है, एक समय में एक ही परि, परिकल्पना का सत्यापन करना और शिक्षक को कार्यकुशलता का अवसर मिलता है। लेकिन जो सी ऑप्शन है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चंस, क्रियात्मक अनुसंधान में समस्या के समाधान का रूप आदर्श होता है, यह दोस्तों महत्व नहीं होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, आपकी स्क्रीन पर है। व्यक्तित्व भेदों का अध्ययन तथा सामान्यीकरण किया जाता है विभेदात्मक विधि द्वारा, परीक्षण विधि द्वारा, तुलनात्मक विधि द्वारा या दोस्तों गाथा विधि द्वारा। आपका कमेंट, आपका फीडबैक क्या कहता है, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ दोस्तों, सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों व्यक्तित्व भेदों का अध्ययन तथा सामान्यीकरण किया जाता है, किसके द्वारा किया जाता है? तो ये आपके दोस्तों विभेदात्मक विधि द्वारा किया जाता है। जो व्यक्तित्व भेदों का अध्ययन, देखिए व्यक्तित्व यानी आप और हमारा जो व्यक्तित्व होता है, तो सभी लोग जानते हैं व्यक्तित्व के जो भेद दिया गया है, तो जब व्यक्तित्व के जो भेद होंगे, अलग-अलग भेद होते हैं, भेदों के प्रकार होते हैं, ठीक है, तो इनका अध्ययन और सामान्यीकरण जो है एक विभेदात्मक विधि द्वारा ही किया जाता है।
अगला प्रश्न है, सृजनात्मक का अर्थ दोस्तों क्या होता है? बालक की शैक्षिक प्रगति, समाज के रीति रिवाज मानना, सामाजिक संदर्भ में नए अर्थ लगाना या जोड़ तोड़ करना। तो सृजनात्मकता की बात कर रहे हैं, क्रिएटिविटी की बात कर रहे हैं। तो सृजनात्मकता, सृजनात्मकता का दोस्तों या सृजनात्मक का अर्थ क्या होता है? तो सृजनात्मक यानी क्रिएटिविटी, तो इसका अर्थ मेरे प्यारे मित्रों वही होता है, अर्थात सामाजिक संदर्भ में नए अर्थ लगाना, नए अर्थ मतलब क्रिएटिविटी, कुछ ना कुछ नई चीज़ें करना। और यहाँ पे अर्थ पूछा गया है तो सृजनात्मक का अर्थ है सामाजिक संदर्भ में नए अर्थ लगाना। अगला प्रश्न है प्यारे मित्रों, भूख और प्यास है व्यक्तिगत प्रेरक, जन्मजात प्रेरक, सामाजिक प्रेरक, अर्जित प्रेरक। आओ आपको बता दूं, इस टाइप का एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो इनको देखिए, व्यक्तिगत, जन्मजात और सामाजिक और अर्जित, ये चारों जो प्रेरक हैं आप डिटेल के साथ जरूर पढ़ें दोस्तों। तो भूख और प्यास जब पूछा जाता है तो भूख और प्यास जो होता है दोस्तों यह जन्मजात प्रेरक कहलाता है, क्योंकि बच्चा जैसे ही जन्म लेता है वैसे ही भूख और प्यास उसके, ठीक है, प्रेरक आ ही जाता है, तो ये कहलाता है जन्मजात प्रेरक। क्रिया प्रसूत अधिगम के संदर्भ में अधोप्रदत्त में से कौन सा एक बेमेल पद है? बेमेल पद बताना है, किस पर? आपके अधिगम क्रिया प्रसूत अधिगम के संदर्भ में बेमेल कौन सा है? विस्तारण, संचयित प्रतिवर्त, पुनर्बलन, अनुसूची या आपका प्रतीक मितव्ययिता। तो सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे। जी हाँ, कमेंट आ रहा है, मैं रीड कर पा रहा हूँ सभी प्यारे मित्र। देखिए दोस्तों, क्रिया प्रसूत अधिगम के संदर्भ में जो अधोप्रद में एक बेमेल शब्द है वह हमारा कहलाएगा विस्तारण। क्या कहलाएगा? विस्तारण एक बेमेल हो जाएगा क्रिया प्रसूत अधिगम के संदर्भ में। बाकी संचयित प्रतिवर्त, पुनर्बलन, अनुसूची, प्रतीक मितव्ययिता ये सही है, लेकिन जो विस्तारण है तो ये क्रिया प्रसूत अधिगम के संदर्भ में ये बेमेल पद कहला जाता है। अगला प्रश्न, इसी टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे आपको पता है कंपटीशन, ठीक है, बहुत ही हाई हो चुका है, ठीक है, स्टडी का लेवल बहुत ही इंपॉर्टेंट हो चुका है। तो संज्ञानात्मक विकास का दोस्तों अर्थ क्या होता है? देखिए पहले क्या होता रहा कि जब एग्जाम एडमिट कार्ड आते, एडमिट कार्ड इशू होता था तब 80% लोग स्टडी करते थे, बाकी 20% ही नॉर्मल किया करते थे डेली। लेकिन अब उल्टा हो गया है कि 60% लोग डेली यहाँ पे स्टडी करते हैं, ठीक है। एग्जाम फॉर्म अप्लाई किया नहीं कि 60% लोग या उसके पहले से ही 2-3 साल पहले से तैयारी कर रहे हैं, इसलिए कंपटीशन अप हो गया है, ठीक है। जो आपका स्टडी का लेवल है वो हाई हो चुका है। तो जितना ज़्यादा मेहनत करेंगे उतना ही अच्छा सिलेक्शन पाएंगे, उतना ही जल्दी सिलेक्शन मिलेगा और आसान तरीके से तो मिलने वाला ही नहीं है। तो क्लासेस डेली अटेंड करते रहें। दोस्तों संज्ञानात्मक विकास का अर्थ क्या होता है? अभियोग्यता का विकास, बच्चे का विकास, शारीरिक कौशल का विकास या व्यक्तिगत विकास होता है। तो संज्ञानात्मक विकास, संज्ञानात्मक पूछा जा रहा है।
तो संज्ञानात्मक विकास का मतलब क्या होता है? संज्ञानात्मक विकास का प्यारे मित्रों मतलब होता है अभियोग्यता का विकास। जी हाँ, अभियोग्यता, आपके पास क्या योग्यता है, अभियोग्यता मतलब अपनी योग्यता, अपनी योग्यता बताना है। तो संज्ञानात्मक विकास का अर्थ ही होता है अभियोग्यता का विकास से अर्थ हो जाएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, टेंथ नंबर क्वेश्चन है, स्क्रीन पर दिया गया है दोस्तों, सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे, फीडबैक करेंगे। युवा शिक्षार्थियों को कक्षा में साथियों के साथ बातचीत करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, जिससे क्या होंगे। देखिए, जब आपकी नियुक्ति होगी, आप अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, कक्षा में जाएंगे, तो जो आपके युवा शिक्षार्थी होंगे, ठीक है, उनको कक्षा में उनके साथ जो है बातचीत करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, जिससे क्या हो कि उन युवा शिक्षार्थियों को एक दूसरे से सवालों के जवाब सीख सकें, पाठ्यक्रम को जल्दी से पूरा किया जा सकता है, वे अध्ययन के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकें या शिक्षक बेहतर ढंग से कक्षा को नियंत्रित कर सकते हैं। तो युवा शिक्षार्थियों को कक्षा में साथियों के साथ बातचीत करने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, जिससे दोस्तों क्या हो जाएगा, जिससे वे अध्ययन के दौरान सामाजिक कौशल सीख सके। ठीक है, तो आपको एक अध्यापक अध्यापिका होने के नाते जो भी युवा शिक्षार्थी हों तो उनके साथ जो है बातचीत करने के लिए साथियों कक्षा साथ प्रोत्साहित करें, जिससे क्या हुए अध्ययन के दौरान सामाजिक कौशल सीख सकें। अब देख लेते हैं दोस्तों, आपको पता है कि जो हमारा सिलेबस है शिक्षा मनोविज्ञान और बाल विकास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट सीरीज चल रही है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो हर एक क्वेश्चन, हर एक प्रैक्टिस सेट अटेंड करें, हर एक क्लास दोस्तों अटेंड करें, क्योंकि सिलेक्शन यहाँ पर सर्वोपरि है, पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों अगला प्रश्न है कि अध्यापक को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि उसकी कक्षा में सभी शिक्षार्थी अपने आप को स्वीकृति और सम्मानित समझे। इसके लिए शिक्षक को चाहिए कि उन छात्रों की तलाश करे जो अच्छी अंग्रेजी बो, बोलते हों और अमीर घरों के हो, उन्हें आदर्श के रूप में प्रस्तुत करें। या दोस्तों अपने छात्रों की सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को जानने और कक्षा में विविध मतों को प्रोत्साहित करने की कोशिश करें, या सख्त नियम बनाएं और बच्चे उनका पालन नहीं करें, उन फिर बाद में क्या उनको सजा दें, दंडित करें। वंचित पृष्ठभूमि वाले बच्चों को नीची नज़र से देखना चाहिए ताकि वे अनुभव करें कि उन्हें अधिक कठोर परिश्रम करना। अर्थात दोस्तों प्रश्न पूछने का जो जो प्रश्न पूछा गया है उसका दोस्तों यह प्रश्न है कि अध्यापक यानी आप लोग को क्या सुनिश्चित करना चाहिए कि उसकी कक्षा में सभी शिक्षार्थी अपने आप को स्वीकृत और सम्मानित समझें। इसके लिए शिक्षक को चाहिए कि आप क्या करें, तो इसके लिए एक ही अच्छे अध्यापक के लिए चाहिए कि अपने छात्रों की सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को जानने जाने और कक्षा में विविध मतों को प्रोत्साहित करने की कोशिश करें। ये टफ क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, इस टाइप को समझना पड़ता है, थोड़ा टाइम स्पेंड करना पड़ता है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ही दोस्तों आपके लिए आसान हो जाएगा।
व्यक्तित्व की विशेषता किस रूप में बताई जा सकती है? जो व्यक्तित्व यानी आपका जो व्यक्तित्व होता है, आपका जो नेचर होता है, उसकी विशेषता किस रूप में बताई जा सकती है? शारीरिक विशेषताओं का समुच्चय, मनोवृत्तियाँ, मनोवृत्तियों और शील गुणों का समुच्चय, परिस्थितियों के प्रति प्रतिक्रिया करने की समुच्चय शैली या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों व्यक्तित्व की जो विशेषता है वह किस रूप में बताई जा सकती है? देखिए शारीरिक और विशेषताओं का समुच्चय के रूप में भी बताया जा सकता है, मनोवृत्ति और शील गुणों के समुच्चय के रूप में बताया जा सकता है, परिस्थितियों के प्रति प्रतिक्रिया करने की समुच्चय शैली के रूप में बताया जा सकता है, अर्थात ये उपरोक्त सभी के रूप में व्यक्तित्व की विशेषता बताई जा सकती है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं क्या दिया गया है। बुद्ध के एकल कारण या एक तत्व सिद्धांत प्रतिपादक थे। जी हाँ, आपके जो बुद्ध के एकल कारक या एक तत्व सिद्धांत के प्रतिपादक डॉक्टर जॉनसन, स्पीयरमैन, बिने हो जाएंगे या थर्स्टन हो जाएगा। मैं बहुत बार बताऊं बुद्ध के, बुद्ध का जो एकल कारक हो जाएगा, कारण नहीं, यहाँ पे कारक दिया गया है, ठीक है। तो बुद्ध के एकल कारक या एक तत्व सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं हमारे प्रोफेसर बिने माने जाते हैं। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं दोस्तों, एक शोधकर्ता के रूप में, जी हाँ, एक शोधकर्ता के रूप में आप निम्नलिखित में से कौन से शीर्षक को अनुसंधान प्रस्ताव में सम क्या है सम्मिलित नहीं करेंगे। निगेटिव नकारात्मक प्रश्न ध्यान दीजिएगा, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए एक शोधकर्ता के रूप में अगर आप एक शिक्षक हैं, शोधकर्ता के रूप में हैं, किसी चीज़ को शोध कर रहे हैं, ठीक है, तो इनमें से कौन सा शीर्षक को अनुसंधान प्रस्ताव में सम्मिलित नहीं करेंगे? अनुसंधान समस्या की पृष्ठभूमि, अनुसंधान की उपकरण, या अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या, या अनुसंधान की परिकल्पनाएं। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक शोधकर्ता के रूप में दोस्तों आप जो हैं अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या, इस शीर्षक को आप लोग जो है या आपका अनुसंधान इसमें सम्मिलित नहीं करेंगे। अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या, बाकी अनुसंधान की समस्या की पृष्ठभूमि सम्मिलित करेंगे, अनुसंधान के उपकरण को भी सम्मिलित करेंगे और अनुसंधान की परिकल्पनाएं, यानी जो आप शोध करते हैं, आप ये समझिए कोई एक, ठीक है, ए, किसी चीज़ की आप मान लीजिए एक बाइक की शोध कर रहे हैं, एक बाइक की शोध कर रहे हैं, स्पोर्ट बाइक की शोध कर रहे हैं, मान लीजिए आप शिक्षक हैं तो एक अच्छे कलम की, ठीक है, शोध कर रहे हैं जिसमें सारी चीज़ें, ठीक है, उपलब्ध होनी चाहिए। तो जब आप एक खोज कर रहे हैं या, या सॉरी जब शोध करते हैं तो इसमें जो आप अनुसंधान प्रस्ताव जो शीर्षक में दिया जाता है कि मैंने क्या क्या सारी चीज़ें की, तो इसमें देखिए जो अनुसंधान में समस्या आई है वो आप लोग बता सकते हैं, ठीक है, अनुसंधान किसमें क्या क्या लगा है उपकरण बता सकते हैं, अनुसंधान की जो परिकल्पना है उसको बता सकते हैं, ठीक है। अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या आप नहीं बताते हैं, ये जो है अनुसंधान आपका सम्मिलित नहीं करता है शीर्षक में। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिजिकोलॉजी, मनोविज्ञान सारा यहाँ पे, बाल मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान सारा यहाँ पे कंक्लूजन कंबाइंड किया गया है, क्योंकि हमारा जो सपना है सीडीपी में थर्टी ऑफ थर्टी लाना और सिलेक्शन का रास्ता तय करना।
अगला प्रश्न है, विकास को प्रभावित करने वाला वातावरणीय कारक निम्न में से कौन सा नहीं है? निगेटिव नकारात्मक प्रश्न है कि विकास को प्रभावित करने वाला जो है वातावरणीय कारक नहीं होगा। शिक्षा की गुणवत्ता, शारीरिक गठन, पोषक आहार की गुणवत्ता या संस्कृति। देखिए वातावरणीय कारक पूछा गया है और विकास को प्रभावित करने वाला, यानी कोई भी बच्चा या बच्ची है, कोई भी बालक या बालक बालिका है, उसको जो विकास होता है उसको प्रभावित करने वाला वातावरणीय जो कारक है वह शारीरिक गठन नहीं होगा। बाकी शिक्षा की गुणवत्ता होता है, पोषक आहार की गुणवत्ता होगा और संस्कृति भी होता है। तो according to questions right option number B हो जाएगा। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों आपको टेलीग्राम पे मिल जाएंगे विथ पीडीएफ फाइल, नोट्स, सारे जितने भी, भी क्लासेज वहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम में जरूर सर्च करें, लिंक भी दे दिया जाएगा। ये टेलीग्राम में आप लोग सर्च करते हैं, सर्च कर सकते हैं jaiswal coaching center. और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इंस्टाग्राम पर हैं और जायसवाल सर को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है या अपने परिवार teachers family Jaiswal coaching centre को, तो अब आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, क्वेश्चन और डायरेक्टली मैसेज भी कर सकते हैं, जो भी आप प्रॉब्लम हो वहाँ पे बहुत सारे आपके एमसीक्यूज और क्वेश्चन भी मिलेंगे। तो अब बात करते हैं प्रश्न की। पंद्रह प्रश्न हम कंप्लीट कर चुके हैं, पंद्रह प्रश्न और कंप्लीट करेंगे। दोस्तों चिंतन क्या है? जी हाँ, जो हम चिंतन करते हैं, जो टेंशन होता है, ठीक है, वो आखिर चीज़ है क्या? तो देखिए चिंतन मनन करना, कहते हैं ना चिंतन, गहन चिंतन में, यानी उसकी सोच करना, उसके बारे में सोचना, वही होता है चिंतन। तो चिंतन है क्या चीज़? यह प्रती, प्रतीकों का प्रयोग है, भाषा का प्रयोग है, ठीक है, प्रत्यक्षिक प्रक्रिया है, यह संप्रत्यय अधिगम कहलाएगा। तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? जो चिंतन होता है दोस्तों यह प्रतीकों का प्रयोग कहलाता है। चिंतन क्या है? प्रतीकों का प्रयोग कहलाता है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है। शिक्षण जो है छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, सहानुभूति है, समदृष्टि है या प्रेरणा हो जाएगी। तो छात्र में रुचि उत्पन्न, उत्पन्न करने की कला क्या कहलाती है? तो वह दोस्तों कहलाती है प्रेरणा, मोटिवेशन। ठीक है, अगर आप अध्यापक अध्यापिका बनेंगे तो बच्चों में जो है रुचि उत्पन्न करने के लिए जो कला होती है वह प्रेरणा कहलाती है। तो आप में यह कला होनी चाहिए, आपको प्रेरणा देना चाहिए। ठीक है, प्रेरणा देने की कला होनी चाहिए, मोटिवेशन देने की कला होनी चाहिए। अगला प्रश्न है दोस्तों कि कौन सा पिछड़ेपन का कारण नहीं है? निगेटिव और नकारात्मक प्रश्न है। पिछड़ेपन यानी पीछे हो जाना। ठीक है, अगर आप डेली क्लासेस नहीं देखेंगे, अटेंड नहीं करेंगे तो ऑलरेडी पता है क्वेश्चन कम अटेंड कर पाएंगे, क्वेश्चन कम सीख पाएंगे, क्वेश्चन कम यहाँ पे अटेंड करेंगे, क्वेश्चन कम लर्न कर पाएंगे। तो जितना ज़्यादा सीखेंगे उतना ही अच्छा है। ठीक है, तो कम करना यानी पिछड़ेपन का कारण होता है। तो कौन पिछड़ेपन का कारण नहीं होगा? विशिष्ट पिछड़ापन, शारीरिक दोष, सामान्य बुद्धि का भाव या स्वस्थ वातावरण। तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं स्वस्थ वातावरण जो है यह पिछड़ेपन का कारण नहीं होगा। पिछड़ेपन का जो कारण होता है वह विशिष्ट पिछड़ापन होता है, शारीरिक दोष हो जाता है और सामान्य बुद्धि का भाव। बाकी स्वस्थ वा-, वातावरण जो पिछड़ेपन का कारण नहीं होगा।
अगला प्रश्न है कि आपको अपनी कक्षा में दो मंदबुद्धि बच्चों को बैठाने के लिए बोला जाए तो आप क्या करेंगे? उन्हें अपनी शिक्षार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार कर देंगे, या प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो कि मंदबुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चिन्हित है उसमें बैठाने के लिए बोलेंगे कि मुझे नहीं बैठाना है, मुझे मेरे क्लास में मेरी कक्षा मत बैठाइए, जहाँ ऐसे बालक है वहाँ पर ही बैठाइए। या ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे कि घर में जाएंगे ठीक है इन बच्चों को कैसे सीखा जाए, तो घर में प्रयास करेंगे, सीखे सीखेंगे इस टाइप के बच्चों को, ठीक है, सीखने का प्रयास करेंगे। देखिए अगर आपको अपनी या आपकी अपनी कक्षा में जो है दो मंदबुद्धि बच्चे को अगर बैठाया जाता है तो आप क्या बोलेंगे? आप एक भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, राष्ट्र निर्माण में जो योगदान होता है आप लोगों का सर्वोपरि होता है। तो ऐसे में अगर आपकी कक्षा में दो मंद बुद्धि वाले बच्चों को बैठाया जाता है तो ऐसे में विद्यार्थियों को सिखाने की आप तकनीक सीखेंगे कि ऐसे इस प्रकार के बच्चों को कैसे सिखाया जा सकता है, पढ़ाया जा सकता है। दोस्तों सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नत नहीं होती वह क्या कहलाती है? तो सीखने की ऐसी अवधि दोस्तों जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नत नहीं होती है तो वह सीखने का वक्र कहलाता है, सीखने का पठार कहलाता है, स्मृति कहलाता है या अवधान कहलाता है। तो सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नत नहीं होती है तो वह हमारा क्या कहलाता है? वही हमारा सीखने का पठार कहलाता है। यानी पठार या पर्वत, आपने पठार देखा होगा, ठीक है, ठीक है, तो ऐसा ही पठार कहलाता है। अर्थात सीखने की वह अवधि जब सीखने की प्रक्रिया में कोई उन्नति ही नहीं होता है तो वह हमारा सीखने का पठार कहलाता है। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न। दोस्तों प्रतिभाशाली बालक है, यहाँ पे सानी नहीं साली लिखा हुआ मिसप्रिंट हो जाता है दोस्तों। तो प्रतिभाशाली बालक है, तीव्र और आसानी से सीखते हैं, ठीक है, तीव्र से आसान, तीव्र से जो है आसानी से सीखते हैं, तीव्र और आसान से, यानी तीव्र यानी जल्दी से सीखना, आसानी से यानी आराम से रिलैक्स होकर सीखना। जो सुनते पढ़ते हैं बिना रटे कंठस्थ कर लेते हैं, वस्तु चिंतन करते हैं, कम समय में ही अभिप्रेरण का अनुसरण करते हैं। तो प्रतिभाशाली बालक की बात कर रहे हैं। तो देखिए प्रतिभाशाली जो बालक होते हैं वह कम समय में ही अभिप्रेरण का अनुसरण करते हैं। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों अपने ऊर्जा बल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार होता है ज्ञानात्मक व्यक्तित्व, कलात्मक व्यक्तित्व, बहिर्मुखी व्यक्तित्व या आपका धार्मिक व्यक्तित्व हो जाएगा। तो अपने ऊर्जा बल को बाहर की ओर अभिव्यक्त करने वाले व्यक्ति का प्रकार कौन सा होगा? जो अपने यानी जो आपकी और हमारी ऊर्जा बल होती है उसको बाहर की ओर अभिव्यक्त करें, ठीक है, तो यह कौन सा प्रकार कहलाएगा? तो यह हमारा बाहर की ओर पूछ रहा है, तो बाहर की ओर अर्थात यहाँ पर बहिर्मुखी व्यक्तित्व कहलाया जाएगा, क्योंकि आपके जो अंदर शक्ति है, आपके अंदर जो एनर्जी है, ऊर्जा है, उसको बाहर की ओर अभिव्यक्त करना अर्थात बहिर्मुखी व्यक्तित्व कहला जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न।
कि मूल्यांकन से अभिप्राय है, जो मूल्यांकन होगा, ठीक है, आप जब अध्यापक अध्यापिका बनेंगे, शिक्षक बनेंगे, बच्चों का वार्षिक मूल्यांकन करेंगे, ठीक है, छमाही मूल्यांकन करेंगे, तो ये जो मूल्यांकन होता है इसका अभिप्राय क्या होता है? छात्रों की आवश्यकता का पता लगाना, छात्रों की बुद्धि का पता लगाना, छात्रों के अधिगम की सफलता व असफलता का अध्ययन करना या स्वास्थ्य परीक्षण करना। तो मूल्यांकन का अर्थ दोस्तों क्या होता है? मूल्यांकन का अर्थ होता है छात्रों के अधिगम की सफलता व असफलता का अध्ययन करना। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं अगला प्रश्न। महत्वपूर्ण पांच क्वेश्चन और हैं, अटेंड करते हैं, साथ ही साथ एक मॉक क्वेश्चन भी रहेगा। दोस्तों कक्षा में लिंग रूढ़बद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को क्या चाहिए? आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु है, अगर आपको कक्षा में लिंग रूढ़बद्धता से बचना है तो आप क्या करेंगे? लड़के व लड़कियों को दोनों गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करेंगे। अच्छी लड़की या लड़का, अच्छा लड़का कहकर अच्छे काम की सराहना करेंगे। कुश्ती में भाग लेने के लिए लड़कियों को निरुत्साहित करना ही, निरुत्साहित मतलब क्या होता है, उत्साहित न करके उनको क्या है, निगेटिविटी करना कि लड़कियों को कुश्ती नहीं, कुश्ती में भाग नहीं लेना चाहिए। आप ऐसा करेंगे तो ऐसा तो कतई नहीं कर सकती हैं। तो लड़कों को जोखिम लेने और साहसिक बनने के लिए उत्साहित करें। देखिए सभी प्यारे मित्र दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान pedagogy यही कहती है कि आप एक अच्छे व्यक्ति हैं, आप एक राष्ट्र निर्माण में सबसे बड़ा योगदान देने जा रहे हैं, तो आप ये बताइए आप एक पढ़ाने का आपका तरीका क्या होना चाहिए। ये सारी चीज़ें, यही तो pedagogy होती है। आपकी सोच, आपकी समझ, क्रिएटिविटी करें, बच्चों को नए नए तकनीक अच्छे तरीके से पढ़ाएं जिससे बच्चा अच्छे तरीके से सीख सके और भविष्य में आने वाले देश के लिए कुछ कर सके। तो कक्षा में लिंग रूढ़बद्धता से बचने के लिए एक शिक्षक को चाहिए दोस्तों, क्या चाहिए कि वह लड़के और लड़कियों को दोनों गैर पारंपरिक भूमिकाओं में रखने की कोशिश करे। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि एक शिक्षिका अपनी कक्षा में विविधता से संबोधित कर रही हैं। एक शिक्षिका है, अध्यापिका हैं जो अपनी कक्षा में विविधता से संबोधित कर सकती हैं। तो विभिन्नताओं को स्वीकार करके उसे महत्व देकर या बच्चों की सामाजिक संस्कृति पृष्ठभूमि का शिक्षा शास्त्रीय संसाधन के रूप में प्रयोग करके या विभिन्न अधिगम शैलियों को समायोजित करके या मानक निर्देश देकर और निष्पादन हेतु सर्वमान्य मानव निर्धारित करके। अब यहाँ पे बताना है कौन कौन सा आपका सही है। एक दो तीन सही है, एक दो तीन चार सही है, एक दो चार सही है, या आपका दो तीन चार सही है। तो देखिए मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, एक शिक्षिका जो है अपनी कक्षा में विविधता को अगर संबोधित कर सकती हैं तो विभिन्नताओं को स्वीकार करके उसे महत्व देकर संबोधित कर सकती हैं। बच्चों की सामाजिक संस्कृति पृष्ठभूमि का शिक्षा शास्त्रीय संसाधन के रूप में प्रयोग करके ठीक है, संबोधित कर सकती हैं और विभिन्न अधिगम शैली को समायोजित करके, ठीक है, यहाँ पर संबोधित कर सकती। एक दो तीन आपका सही हो जाएगा और चौथा नहीं हो जाएगा क्योंकि मानक निर्देश देकर निष्पादन हेतु सर्वमान्य मानदंड मानदंड निर्धारित करके, तो मानदंड निर्धारित करके नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि हम बात कर रहे हैं एक शिक्षिका की बात कर रहे हैं और कक्षा में विविधता को अगर संबोधित करना है ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ ये दी गई विविधता, तो विविधता के कारण जो है आपका वो आपका सही नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया आपकी स्क्रीन पर है। देखिए दोस्तों, आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की भूमिका क्या होती है? सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता के रूप में, बच्चों की गणित, विज्ञान, भाषा सीखने के रूप में, बच्चों को मूल आधारित शिक्षा देने के रूप में, या बच्चों को सभी कुछ पढ़ाने के लिए। तो सभी प्यारे मित्र कमेंट करेंगे तो राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? आधुनिक शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में शिक्षक की जो भूमिका होती है वह सीखने हेतु एक अच्छे सुलभकर्ता के रूप में होती है। अगला प्रश्न है, दो तीन प्रश्न और देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। स्किनर ने अपना प्रयोग किया था, जो आपके मनोवैज्ञानिक स्किनर हैं, ठीक है, और जल्दी दोस्तों स्किनर, पावलोव, ठीक है, थॉर्नडाइक, ठीक है, आपके जीन पियाजे जी, इनका पार्ट वाइज हम लाने वाले हैं, कंसेप्ट वाइज, ठीक है। एक दिन आपका जीन पियाजे जी के रहेगा, एक दिन आपका, ठीक है, थॉर्नडाइक, कोहलर, सारी चीज़ें पार्ट वाइज लाने वाले हैं, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है मनोविज्ञान, फिजिकोलॉजी, pedagogy का। चलिए तो दोस्तों स्किनर की बात कर रहे हैं, तो स्किनर अपना प्रयोग सभी लोग जानते हैं, चूहा या कबूतर पर किए थे। हमारा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि और इससे क्या होता है, लीवर वाला बॉक्स या स्किनर बॉक्स बनवाया गया था, ठीक है, जो स्किनर ने अपने चूहों पर प्रयोग किया था, तो इसमें एक लीवर वाला या बॉक्स, स्किनर बॉक्स बनवाया गया था, और ली, लीवर पर जो है चूहे का पैर पड़ते ही खटकी आवाज़ होती है, और इस ध्वनि को सुन चूहा आगे बढ़ता है और उस प्याले में भोजन उसको मिल जाता है। ये सारी चीज़ें डिटेल के साथ हर एक कंसेप्ट लाएंगे। दोस्तों इन कथनों में से आप किसे सहमत होंगे? एक शिक्षक होने के नाते, शिक्षक अध्यापक अध्यापिका होने के नाते आप ये बताइए, आप कौन से कथन से सहमत होंगे कि एक बच्चा अनुत्तीर्ण होता है क्योंकि सरकार विद्यालयों से विद्यालयों में पर्याप्त प्रौद्योगिकी संसाधन प्रदान नहीं कर पा रही है, या एक बच्चे की असफलता के लिए वंशानुक्रम घटकों को प्रत्यक्ष रूप से जिम्मेदार ठहराया जा सकता है जिसे उसने माता-पिता से अर्जित किया है, या हम कह सकते हैं दोस्तों कि एक बच्चे की असफलता व्यवस्था तथा बच्चों या बच्चे के प्रति प्रतिक्रिया करने में उसकी असमर्था, असमर्थता एक प्रतिबिंब है। तो आप किससे सहमत होंगे? देखिए, एक आप शिक्षक अध्यापिका होने के नाते, अध्यापक होने के नाते एक बच्चे की असफलता व्यवस्था तथा बच्चे के प्रति प्रतिक्रिया करने में उसकी असमर्थता का एक प्रतिबिंब है, यह आप कह सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, फिर अंतिम प्रश्न आपका मॉक क्वेश्चन रहेगा। दोस्तों किसी कक्षा में शिक्षक की भूमिका क्या होती है? कोई एक कक्षा है, आप लोग शिक्षिका हैं, शिक्षिका शिक्षक हैं, तो आपकी भूमिका क्या होगी कक्षा में? समय सारणी का कठोरता से पालन करना और पाठ्यक्रम से बंधे रहना, या सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जुटाना और शिक्षार्थियों को स्वतंत्र चिंतन की सुविधा देना, अपने ज्ञान से शिक्षार्थियों को परिपूर्ण करना और उन्हें परीक्षा के लिए तैयार करना, या दोस्तों सीधे तरीके से ज्ञान पहुंचाना और शिक्षार्थियों को सही उत्तरों के लिए तैयार करना। तो सभी प्यारे मित्र जानते हैं, समझते हैं, आप लोग ज्ञानी हैं, सर्वज्ञ दोस्तों, कि किसी कक्षा में जो आप, आपकी हमारी जो भूमिका होती है, एक शिक्षक की भूमिका होती है, टीचर्स की भूमिका होती है, वह सीखने की विश्वसनीय स्थितियां जो, ठीक है, विश्वसनीय स्थितियां, उनको विश्वास होना चाहिए, ऐसी आपको जुटाना चाहिए, इकट्ठा करना चाहिए और शिक्षार्थियों को स्वतंत्र चिंतन की सुविधा देनी चाहिए। तो ये आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों आज का मॉक क्वेश्चन है, साथ ही साथ let's crack for TT exam with Jaiswal sir. अगर आपको टीटी एग्जाम क्रैक करना है तो जायसवाल सर के साथ बिल्कुल हर एक क्लास अटेंड करें, चैनल को विजिट करें दोस्तों। और आज का मॉक क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दिया गया है। और आज का मॉक क्वेश्चन यह है कि अभिप्रेरणा वर्णित होती है ज्ञानात्मक जागृति द्वारा, भावात्मक जागृति द्वारा, एक और दो दोनों द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो जो अभिप्रेरणा होती है वह दोस्तों किस प्रकार वर्णित होती है, आप कमेंट द्वारा अपना फीडबैक दे सकते हैं और नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में इसका हम आंसर करेंगे। तो सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का। दोस्तों हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बस ऐसी तैयारी जारी रखें क्योंकि सिलेक्शन सर्वोपरि है। धन्यवाद सभी का।